नमस्कार, प्रणाम, आप सभी का हार्दिक स्वागत है। मित्रों, आज मैं एक ऐसे टॉपिक पर आया हूं, एक परंपरावादिता के तहत ऐसा विषय क्षेत्र है, राजनेता बनने के लिए और राजनीतिक गलियारों में एक कुशल राजनीतिज्ञ बनने के लिए आपकी जन्म कुंडली में क्या होना चाहिए। हमारे एक विशिष्ट फॉलोअर, मैं नाम नहीं लेना चाहूंगा, और उनके सवाल रहे हैं कि जन्म कुंडली में राजनेता बनने के लिए क्या होना चाहिए, कौन सा प्लेनेट स्ट्रांग होना चाहिए, ऐसे कौन से गणितीय फार्मूले आपकी जन्म कुंडली में है कि आप भविष्य की राजनेता हो सकते हैं, एक कुशल राजनीतिज्ञ के रूप में अपने खुद का पहचान बना सकते हैं। मित्रों, बने रहिए कुशल राजनेता के रूप में। आप क्या भविष्य के राजनेता बन सकते हैं? आपकी जन्म कुंडली में ऐसी कौन सी बातें हैं? छोटा सा वीडियो है मित्रों, आप साथ बने रहिए। Rahu को राजनीति का कारक ग्रह माना गया है। Rahu एक मलेच्छ प्लेनेट है और कलयुग के लिए बहुत जिम्मेदार प्लेनेट है, मायावी प्लेनेट है और अनैतिकता की ओर इंक्लूडनेस मोड को अप्लाई करता है, आकस्मिकता का कारक है। बिल्कुल एक्सीडेंटल मोड में खुद को, अपनी पहचान को बताने के लिए आपको मजबूर करता है, आपको मशगूल करता है। परंतु कलयुग में Rahu स्ट्रांग इसलिए है कि कुशल एक्टर बनने के लिए भी Rahu का शानदार होना जरूरी है। अर्थात एक्टर का मतलब क्या होता है? जैसा देश वैसा वैसा भेष, और आप एक हरफमौला प्रवृत्ति से युक्त व्यवस्था में आप खुद की पहचान को बनाते हैं और उस कार्य में सफल होते हैं, अर्थात आपका Rahu बेहतर है। देश, काल, समय और सिचुएशन के मुताबिक आप अच्छी एक्टिंग कर लेते हैं। जो आपके भाव हैं, आपका लॉजिकल पावर, आपकी जो आपका मेंटल स्टेटस को शानदार तरीके से अभिव्यक्त करते हुए आप सामने वाले को वशीभूत करते हैं, तो आपका Rahu अच्छा है, तभी आप ऐसा कर पाते हैं। अर्थात पहला उस क्राइटेरिया में आपकी जन्म कुंडली में Rahu को अच्छा होना, Rahu का अच्छा होना बहुत जरूरी है। दूसरे क्रम में आते हैं तो शासन सत्ता की बात होती है, क्योंकि हर राजनेता की एक ख्वाहिश होती है कि वह सत्ता का सुख को प्राप्त करे, अर्थात सत्ता के उन गलियारों में वो पदस्थापित हो, अर्थात उस व्यक्ति विशेष की, पार्टी विशेष की सरकार बनी रहे।
तो शासन सत्ता की बात जब होती है तो शनिदेव की बात होती है, जो न्याय के प्रतीकात्मक प्लैनेट हैं। Shani तो न्याय करते हैं। आपकी जन्म कुंडली में Shani बेहतर है या नहीं है, वह अपने वाक्यांश के अगले क्रम में मैं आपको बताना उचित समझूँगा। तीसरे पायदान पर सूर्य को प्रकाशवान ग्रह माना गया है। सूर्य तो ऊर्जा का कारक है और सूर्य बेहतर है तो आप प्रकाशवान हैं, हाईलाइटेड पर्सन है, एक चमक वाली आपकी पर्सनालिटी है, एक यशकृति सम्मान के भाव में, और चाहे ऊँचे पदधारक के रूप में हो, और आपको लोग जानते हैं, हजारों लोग नहीं लाखों लोग, करोड़ों लोग जानते हैं, तब जानेंगे जब प्रभु आपके व्यक्तित्व के सापेक्ष कुछ बेहतर काम कराएँगे। अर्थात यश कीर्ति सम्मान से युक्त जीवन तब होगा जब आपकी जन्म कुंडली में सूर्यदेव बहुत मजबूत होंगे। चौथे क्रम में Mangal की बात करूँगा, क्योंकि यदि आप राजनेता हैं, मिनिस्टर हैं, सांसद हैं, तो Mangal का तो बेहतर होना जरूरी है। Mangal एक पावरफुल स्टेटस के तहत खुद को ट्रीट करने के लिए मजबूर करता है और शक्ति संपन्नता का भाव जो भी क्षेत्र है वो Mangal का है। Mangal तो कमांडर है, लीडरशिप क्वालिटी उसके अंदर होती है और एक प्रैक्टिकलिटी को भी इंडिकेट Mangal करता है। अर्थात राजनेता के जो गुण होते हैं, उनके जो स्वधर्म होते हैं, अर्थात किसी भी समस्या से युक्त उस माहौल को वो ट्रेस आउट कर लेते हैं और समस्या के समाधान का शानदार प्रयास तब कर पाते हैं जब उनकी प्रैक्टिकलिटी अच्छी हो, न्याय की प्रणाली में खुद को वो न्यायसंगत तरीके से ट्रीट करें, एक कुशल एक्टर हो, जैसा सामने वाला इंसान हो, आप उसे संतुष्ट कर पाएँ और एक चमक युक्त आपकी पर्सनालिटी हो, आप प्रकाश, प्रकाशवान हो, क्षमा चाहूँगा, आप प्रकाशवान हो और आपको लोग जानते रहें। अर्थात जब राजनेता की बात हो या कुशल राजनीतिक तरीके से आप खुद को ट्रीट करते हैं तो आपकी जन्म कुंडली में Rahu, सूर्य, Shani और Mangal यदि बेमिसाल है तो भविष्य के आप मंत्री हैं, मिनिस्टर हैं, राजनेता हैं। अब कुछ बातों को और भी बताना उचित समझूँगा। आपकी जन्म कुंडली में Rahu का रिलेशन सेकंड फोर्थ हाउस और ट्वेल्थ हाउस से है तो आपको कभी भी राजनीति के बारे में नहीं सोचना चाहिए। सेकंड कुल खानदान का भाव, ट्वेल्थ हाउस व्यय हानि का भाव और चौथा हाउस जो सुख का भाव है, मातृ सुख हो, वाहन सुख हो, जो भी सुखवाद की एक व्यवहारिक कॉन्सेप्ट है उसको चौथे हाउस से रीड किया जाता है। आपकी जन्म कुंडली में फिर से रिपीट कर रहा हूं, सेकंड, फोर्थ और ट्वेल्थ हाउस में Rahu है तो राजनीतिक परिक्षेत्र में आपको सफलता की प्राप्ति नहीं होनी है। ठीक दूसरे क्रम में आपकी जन्म पत्रिका में दसम, टेंथ हाउस, इलेवेंथ हाउस और सिक्स्थ हाउस और थर्ड हाउस में Rahu है तो बड़ा ही शानदार तरीके से Rahu आपको राजनीतिक परिक्षेत्र में सफलता को प्राप्त कराने के लिए अभिव्यक्त करता है। दूसरे क्रम में यदि आपकी जन्मपत्रिका में मंगल का रिलेशन सेकंड हाउस में है तो जीवन में कुछ नहीं कर सकते आप। राजनेता बनने की बात छोड़िए, दूसरे हाउस में मंगल है, पीड़ित हो गया है। ये किन प्रकारेण मंगल नीच का हो, मंगल अस्त हो, मंगल शुक्र की युति बनी हो, दोनों साथ बैठे हो, और इसका मतलब है कि मंगल दूषित हो गया है। अर्थात फिर भी मैं कह सकता हूं कि राजनीति से आप दूरी बना लें। उसी प्रकार यदि मंगल का relation tenth house, third house, छठे हाउस से हो, अर्थात थर्ड, सिक्स्थ, टेंथ और इलेवेंथ हाउस में हो, तो बड़ा शानदार तरीके से मंगल आपको इन्फोर्स पावर अप्लाई करता है। अर्थात भविष्य के शक्तिशाली व्यक्तियों की उस श्रृंखला में आपका नाम शामिल हो सकता है। तीसरे क्रम में Shani को शासन सत्ता का कारक माना गया है। आपकी जन्म कुंडली में Shani अस्त निस्तेज न हो और सूर्य Shani का युति न हो, साथ दोनों न बैठे हो, पिता पुत्र हैं सूर्य और Shani, दोनों का चरित्र और प्रकृति स्वभाव मैचिंग नहीं है, अर्थात सूर्य Shani का साथ बैठना भी घातक होता है। शनिदेव चाहे जैसे भी हो वह पीड़ित न हो, एंगल अंश में कमजोर न हो, Shani Rahu की युति न हो, और Shani यदि आपकी जन्म कुंडली में मजबूत है, अर्थात Shani का रिलेशन, उसके दृष्टिगत रिलेशन आपके टेंथ हाउस, आपके लग्न से, फर्स्ट हाउस से, अष्टम से, और यहां तक कि मैं कह सकता हूं थर्ड हाउस से बनता हुआ प्रतीत होता है, तो Shani देव आपके साथ न्याय करने वाले हैं और शासन सत्ता का सुख भी आपको शनिदेव देने वाले हैं। इसके ठीक अगले क्रम में सूर्य को यशकीर्ति सम्मान का कारक माना गया है। सूर्य का रिलेशन आपके उम्र, आपके ओहदे से ऊंचे ओहदे को इंडिकेट करता है। अर्थात आपके घर की बात करें, कुल खानदान की बात करें, तो अग्रज भाव को इंडिकेट करता है, चाचा हो, पिता हो। हालांकि जनक पिता का कारक भी सूर्य है। आप कहीं जॉब करते हैं तो हायर की लेवल में आपके बॉस की बात सूर्यदेव करते हैं। सूर्य यदि आपकी जन्मपत्रिका में मजबूत है, आपके लग्न फर्स्ट हाउस में सूर्य कारकत्व को प्राप्त है, आपकी जन्म कुंडली में चाहे जैसे भी हो सूर्य मजबूत स्थिति में है, अर्थात Rahu, Shani, मंगल और सूर्य, इन चार ग्रहों के भावगत स्थिति से और ग्रहों की कैसी व्यवस्था बनी हुई है, इसका सारांश निष्कर्ष क्या निकलता है। आप वर्तमान समय में आप उद्यमी हैं, व्यवसायी हैं, कुशल व्यवसायी हैं, या फिर एक राज्य स्तर के अधिकारी हैं। भविष्य की यदि आपकी जन्मपत्रिका में इन बातों का एक इंक्लूडेस मोड आपकी जन्म कुंडली में है, तो भविष्य की उस राजनीतिक व्यवस्था में आप कुशल राजनेता के रूप में स्वयं को आप आगे कर सकते हैं, भविष्य के मिनिस्टर हो सकते हैं। अर्थात राजनीतिक व्यवस्था में आने के लिए आपकी जन्म कुंडली में Rahu, Shani, Mangal और सूर्य का बेहतर होना बहुत जरूरी है। मित्रों, हमारे एक, एक विशिष्ट फॉलोअर के सवाल थे कि राजनीतिक परिक्षेत्र में जाने के लिए और कुशल राजनेता बनने के लिए आपकी जन्म कुंडली में क्या चाहिए। एक छोटी सी व्याख्यान के तहत मेरी कोशिश रही है कि आपको समझने में असुविधा न हुई हो। मित्रों, विराम की इजाजत के साथ प्रणाम करता हूं।